हेलो फ्रेंड्स किरंदा नेटर पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में आपके लिए लाई हूं बहुत ही सुन्दर डिजाइन इस डिजाइन को फ्रेंड्स आप बच्चों के स्वेटर पे जैंट स्वेटर पे कैप पर बुन सकते हैं और एज बॉडर भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं बहुत सुन्दर बन के आता है तो इसके लिए देखे मैंने यहां पे लिए हैं बीस फंदे यह जो पैटन है यह तीन तीन के मल्टिपल में चलता है आप तीन तीन के मल्टिपल करके प्लस टू करेंगे तो आपका पैटन जो है आपके प्रोजेक्ट पे सेटल हो जाएगा प्लस टू आप करेंगे एजिस के लिए एक एज इदर रहेगा इसका स्टिच और एक इदर रहेगा और बीच में इसके तीन-तीन के मल्टिपल चलेंगे तो फ्रेंड्स मैं आपको इसी पे बता दूँगी सिर्फ दो सिलाईयों को डिजाइन बहुत एजी डिजाइन है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखी फ्रेंड्स यह जो आपका पैटन है यह राइट साइड से स्टार्ट होगा यनिके आपने जैसे भी नीचे बुनना है या स्टार्टिंग से बुनना है तो आपको इसको सीधी साइड से स्टार्ट करना है तो सीधी साइड रोवन तो हमें क्या करना है यह दिखे एक फंदा आप स्टेचे इसको कैसे भी करेंगे सीधा बुन लीजिए यहां बिना बुने उतार लिजी जैसे आप करते हैं तो उसके बाद देखे क्या करेंगे अपनी तरफ दागा लाएंगे एक फंदा बुनेंगे उल्टा यह दिखे एक फंदा हमने उल्टा बुन लिया दागा पीछे की और ले जाएंगे और उसके बाद दो फंदे लेंगे और पिछली साइड यानि कि बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा करते हैं यह देखे ऐसे हैं यह आपके यहां पे तीन फंदे हो गए हैं एक फंदा आपने उल्टा बुना है और दो फंदों का एक की है तो आपको सारी सिलाई आगे ऐसे ही करते जाना है यह दिखे एक फंदा उल्टा बुनेंगे यहाँ पर ऐसे धागा पिछली वाली साइट करेंगे दो फंदों का एक फंदा करेंगे बैक लूप से बुनते हुए बहुत एजी पैटन है और दिखने में बहुत सुन्दर आता है और फ्रेंड्स अगर आपकी वूल थोड़ी मोटी हो तो और भी सुन्दर दिखेगा यह दिखे फिर से आपको ऐसे करना है फूल्टा फंदा करते हैं दो फंदों का एक करेंगे बैक लूप से ऐसे सीधा भुनते वाएं प्मिद्व है आप यहां पर द का conséquens 3 10 पर यह आरा पैटन तो माधाफंदा थो प्राट है और दो हिरा फंदों का एक बनते हूए उल्पले है थे बैकलप से पत्यूर। लिखे ऐसे उल्टा फंदा बुनेंगे और दो फंदों का एक करेंगे बैक लूप से बुनते हुए और लास्ट में फ्रेंड से आपके पास बचेगा एक स्टिच उसको आप अपने हिसाब से कैसे भी बुन सकते हैं तो यह मैंने यहाँ पर बुन दिया सीधा तो यह रोवन राइट साइड के हमारे इसमें कम्प्लीट होती है और रोंग साइड में हम उल्टी साइड में इसकी और यह इसकी दूसरी से लाई है तो एस्टिच है जैसे मर्जी बुनी आप मैं इसको उल्टा बुन लेती हूँ ऐसे और यहाँ पर आगे देखिए दो फंदों पर आपका कैसे करना है आपको पहले पहला फंदा अभी आपको नहीं बुनना है सेकंड फंदा बुनेंगे ऐसे उल्टा यह दिखिए सेकंड फंदा बुन लेंगे और इसको थोड़ा ढीला रखेंगे यह दिखिए ऐसे उसके बाद सलाईपर से ऐसे एक बार धागा गुमाएंगे और फंदा बुन लेंगे यह दिखिए ऐसे फिर इन दोनों को ऐसे छोड़ देंगे आपके तीन फंदे थे उद्दर फिर से आपके तीन फंदे होगे यह दिखिए दो फंदों पर कैसे प्रोसेस करना आपको एक फंदा पहले वाला यह छोड़ के नेक्स्ट वाले को बुनना है उल्टा ऐसे थोड़ा ढीला रखेंगे धागा सलाईपर से ऐसे घुमाएंगे यह आपका एक फंदा बन जाएगा और फिर आप फंदा बुननेंगे देखिए ऐसे और फिर दोनों को इकठा छोड़ेंगे ऐसे ऐसे करते जाना आपको यह वाला फंदा आप छोड़ देंगे पहले नहीं बुनेंगे सेकेंड फंदा बुनेंगे उल्टा देखिए ऐसे इजीली हो जाता है यह सलाइपर से धागा बुमाएंगे और फिर आपको फंदा बुनना है ऐसे और यह दोनों छोड़ देने फिर से ऐसे सेकेंड फंदा उल्टा बुन लेंगे सलाइपर धागा बुमाएंगे और फिर फंदा बुनेंगे और दोनों को इकठा चोड़ेंगे सेकेंड फंदा बुनेंगे उल्टा सलाइपर से ऐसे धागा बुमाएंगे और फिर हम इसको फंदा बुनेंगे और फिर दोनों को इकठा चोड़ेंगे यह दिखिया ऐसे सेकंड फंदा बुनेंगे सलाइपर से धागा घुमाएंगे और फिर फर्स्ट फंदा अकेला बुनेंगे और फिर दोनों को छोड़ देंगे उसके बाद ऐस्टिच है इसको आप जैसे चाहें बुन सकते हैं यह मैंने उल्टा बुन लिये देखे ऐसे देखे फ्रेंड्स यहां पर हमने दो सलाइएं जो हैं इसमें कम्प्लीट कर लिये तो यह सिर्फ दो सलाइएं को पैटर्न है जो मैंने आपको रो वन और रो टू बुनके दिखाईए वैसे ही आप आगया गया बुनते जाईए सीधी सलाइ में जैसे बुनके दिखाईएं वैसे बुनिये उल्टी सलाइ में जैसे बुनके दिखाईएं वैसे बुनिये तो आपका देखे ऐसे सा पैटर्न जो है बहुत सुन्दर यह आता जाएगा तो अब आप भी बनाएए और प्लीस सब्क्राइब लाइक एंड शेर थैंक यू